मुंबई इंडियन्स देश संद्राइजर हिदरबाद को 42 रंच से राकर जीत दर्ज करी है मगर ये जीत उतनी बड़ी नहीं थी जितनी मुंबई को जरूरत थी इसलिए फ्रेचाएंजी इस सीजन रन रेट से पिचडने की चलते प्लेओफ में केके आर नहीं कर शकी हलांकि इस मैच में मुंबई ने सांदार प्रदशन किया टीम के शलामी बलेबाज इशान किशन ने तुफानी बलेबाजी की जिसके लिए उन्हें मैन अफ दा मैच अवार्ट से नवाजा गया मुंबई इंडियन्स की सलामी बलेबाज इसान किसन ने फॉर्म में वापसी कर ली है पिछले मैच में तुपानी बलेबाजी करने की बाद उन्होंने इस मैच में भी 32 गंदो पर 84 रनों की लाजवाब पारी खेली इस पारी के दुरान उन्होंने यारा चौके वच्यार छके लगाए खुद को लाई में देखकर इसान किसन काफी खुस दिखाई दिये और मैच की बाद मैन ओफ नम मैन अवाड लेते वक्त उन्होंने एक ऐसी बात कह दी रोही शर्मा और विराट कोली को लेकर किसूनकर हर कोई हरान रह गया तो मैं खुद रोही शर्मा ने प्ले आप से बाहर होने को लेकर किस तरह से चिंता जाहिर करी है और कैसे फटकार लगाई है गुस्से में रोही ने दिया है बहुती बड़ा बयान आईए जानते हैं क्या कहा रोहित ने और इसान किसन ने कैसे बड़ा खुलासा किया है रोहित और विराट को लेकर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी है रोहित के फैन विराट के फैन इसान किसन के फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबाएं इसान किसन ने यहाँ तक बता दिया कि जब उनका मैच विराट कोली की टीम से था और उसके बाद जब विराट ने मुझे एक बहुत बड़ी बात कही विराट ने उस वक्त उनसे क्या कहा था टीटवेंटी वर्लकप में उनका क्या रोल होने वाला है साथी में रोहित सर्मा और फ्ले आफ से बार होने की बाद और किस तरह से भावुक हुए इसान किसन और क्या बड़ा खुलासा क्या है रोहित को लेकर आईए यह जाने से पहले जानते है रोहित सर्मा ने क्या कहा रोहित ने कहा जब आप मुंबई जैसी फ्रेचाइन जी के लिए खेलते हो तो आ आप से हमेसा बहतरीन परदशन की उम्मीद की जाती है मैं इसे दबाव नहीं कहूंगा हमने एक समु के रूप में पिछले पांच से साल में जैसा परदशन किया है उसे लोग आप से बढ़िया परदशन की अपेक्सा करेंगे ही कुछ के लाड़ी को ड्रॉप करना बहुत लग गया एक बार जब आप यहां आए हमें सामु एक विफलता मिली लेकिन आज जीत से बहुत ही कुछ हूँ और मुझे यकीन है कि यह परदशन को के लिए मन और अंजग था तो हैं प्ले आफ की रेस को लेकर टॉस के वक्त रोईत ने कहा हमें इस प्ले आफ में जगा ब बिने वाले हैं उमीद करते हैं कि हम मैदान पर जाकर वो करें जिससे करना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं सबसे ज़्यादा एहम होता है कि हम मैच का पूरा मज़ा उठाएं यह सीजन अब तक के लिए उतार चड़ाओ रहा है लेकिन जो आज हमें करना है वो वाकई में एक बहुत ही बड़ी चुनोती है और आज तक न केवल इंटरनेशनल करिकेट बल्कि किसी T20 लीग में भी नहीं हुआ वो हमें करना है लेकिन अफसोस की बात कि वो वो कर नहीं पाए आईए जानते हैं अब इसान किशन ने क्या कहा ये जाने से पहले ये जानते हैं आप किसान किशन आईपिल 2021 की शेकन लेक में कराब परदसन से जूज रहे थे उनका बल्ला रनों के लिए तरस रहा था मगर युवा के लाड़ी को खुद को बैक किया राजस्तान रोयल के खिलाब वापसी और इस मैच में लाइब बनाई रखी इसान किशन ने कुलासा किया विराट कोली सहीत सभी ने उनका सपोर्ट किया उन्हें इस फेज में सीखने को मिला किशन ने आगे कहा विराट भाई के साथ मेरी अच्छी बात चीत हुई इसान किशन को विराट कोली के साथ बात करते देखा गया था इसान ने बताया कि कोली ने कहा कि उन्हें एक ओपनर की रूप में चुना गया है किशन ने कहा मुझे ओपनिंग करना अच्छा लेगेगा और यही विराट भाई ने कहा आप एक ओपनर की रूप में चुने गए हैं आपको बस उसके लिए तयार रहना होगा बड़े इस्तर पर आपको अरिस्तिती के लिए तयार रहने की जरूरत है तो खेर आप क्या सोचते हैं सान किशन के बारे में कमेंट सेक्षन में अपनी राइज जरूर बताएं फिलाल इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद